जय हिंद। इस वीडियो में फाइनेंस सेक्टर की छोटी सी कंपनी yamini investment के बारे में बात करेंगे। देखिए, yamini investment का शेयर प्राइस काफ़ी दिनों से अप डाउन अप डाउन और इन दिनों देखें तो ज़्यादातर डाउन ही रह रहा है। पिछले दो तीन दिनों से तो इसमें लोअर सर्किट भी देखने को मिल रहा है। तो फाइनली इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे कि लोअर सर्किट कब ब्रेक होगा और एक अच्छी खासी तेजी इस शेयर में कब आएगी, ताकि जो लोग भी ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए उन्हें राहत मिल सके। और साथ में एनालिसिस के थ्रू यह बताऊँगा कि यह कंपनी फ्यूचर में कितना ग्रोथ करेगी, ताकि जो नए निवेशक इसमें आना चाहते हैं उनको भी जानने और समझने में सहूलियत प्राप्त हो सके। तो चलिए चलते हैं बोर्ड पर, सारी बातें हम लोग वही समझेंगे और जानेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक जरूर कीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। देखिए, yamini investment जो कंपनी है फाइनेंस सेक्टर से बिलोंग करती है। बेसिकली इसका इन्वेस्टमेंट का काम है, इन्वेस्टमेंट करते है उससे पैसा बनाती है। उसके अलावा कंपनी लोन वगैरह भी देती है और उससे जो इंटरेस्ट मिलता है उससे कंपनी का रेवेन्यू जनरेट होता है। अब समझेंगे इसका मार्केट कैप है बानवे करोड़, यानी कि बहुत छोटी कंपनी है। और शेयर प्राइस देखिए एक रुपया पचहत्तर पैसा है कल के दिन का, कल जब मार्केट खुला था। अभी देखिए डाउन ट्रेंड में, क्योंकि इसमें लोअर सर्किट लगा है और जब लोअर सर्किट लगता है किसी शेयर में तो शेयर प्राइस डाउन हो जाता है। लगभग पाँच परसेंट का लोअर सर्किट इसमें लगा है। समझेंगे हाई लगा चुका है तीन रुपये छः पैसा का, और ये हाई जो लगाया था इसी साल जनवरी में इसने लगाया था। उसके बाद से शेयर प्राइस में काफ़ी बहुत दिनों तक नीचे गया, फिर उठा, फिर नीचे गया, लेकिन अभी तक ये अपना हाई को ब्रेक नहीं कर पाया है और ओवर ज़्यादातर तो ये नीचे ही जा रहा है। इसी के चलते इसमें देखेंगे तो इसका जो एक सप्ताह का रिटर्न है लगभग साढ़े पाँच परसेंट के आसपास निगेटिव में है। हालांकि इस कंपनी का एक माह का रिटर्न लगभग तेरह परसेंट पॉजिटिव में है और साल भर के रिटर्न की बात करें दो सौ सत्तावन परसेंट का शानदार रिटर्न इसने साल भर में अभी तक दिया है। दो सौ सत्तावन परसेंट कहने का मतलब है कि साल भर पहले अगर इसमें एक लाख रुपए आप लगाए रहते तो अभी तक वो तीन लाख सत्तावन हज़ार रुपये आपके बन चुके होते हैं। हालांकि ये रिटर्न आगे भी इस कंपनी में मिल सकते हैं, इसमें वो पोटेंशियल है, बस थोड़ा आपको धैर्य रखना होगा। यहाँ समझेंगे वॉल्यूम भी अच्छा खासा इसमें क्रिएट होने लगा है। देखिए पहले एक सप्ताह में जहाँ सिर्फ उनतालीस लाख चालीस लाख वॉल्यूम क्रिएट होता था, अब देखिए दो दिन में ही वो छत्तीस लाख के मतलब उनतालीस लाख के आसपास वॉल्यूम क्रिएट होने लगा और सिर्फ अब एक दिन में सत्तर लाख वॉल्यूम क्रिएट होने लगा है। जब इस कंपनी जब किसी भी कंपनी में वॉल्यूम अच्छा खासा क्रिएट होने लगे तो शेयर प्राइस में तेजी आने के संकेत बढ़ जाते हैं, चांस बढ़ जाते हैं। तो उम्मीद है बहुत जल्दी इसमें अपर सर्किट लग सकता है। हालांकि देखिए आर एस आई बयालीस है, ओवरऑल अगर बात करें तो आर एस आई ऊपर ही जाना चाहिए, लेकिन आर एस आई नीचे आ रहा है। देखिए बहुत सारे लोगों को आर एस आई समझ में नहीं आता कि आर एस आई क्या होता है। आर एस आई मतलब होता है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। यह हमेशा तीस से सत्तर के बीच में लेकर चला जाता है। अगर आर एस आई ऊपर जाता है तो शेयर प्राइस ऊपर जाता है और अगर आर एस आई नीचे जाता है तो शेयर प्राइस नीचे आता है। लेकिन अभी आर एस आई नीचे आ रहा है और मुझे उम्मीद है कि यह तीस पैंतीस तक आ सकता है। उसके बाद आर एस आई बढ़ना शुरू होगा तो शेयर प्राइस भी बढ़ना शुरू होगा। अब समझेंगे इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है, पहला रेजिस्टेंस लेवल एक रुपया बानवे पैसा और दूसरा है दो रुपये आठ पैसा। लेकिन अभी तो शेयर प्राइस डाउन जा रहा है, इसलिए अभी हम लोग सपोर्ट लेवल की बात करेंगे। तो इसका जो पहला सपोर्ट लेवल एक रुपये छाछठ पैसा और दूसरा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल एक रुपये अंठावन पैसा।
उम्मीद है कि यहाँ तक शेयर प्राइस आने के बाद सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ उठने लगेगा। अब यह तो अगले सप्ताह में पता लगेगा क्या हो रहा है। और एक्चुअली इसका जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है उसके लेकर भी इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग नहीं हुई है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग में जैसे यह निर्णय ले लिया जाएगा कि इसके इनसाइडर trading बंद की जाती है, उसके बाद से शेयर प्राइस में तेज़ी देखने को आपको मिल सकती है। अब आइए हम लोग फंडामेंटल देखते हैं कि फंडामेंटली यह कंपनी कितना मजबूत है। समझेंगे कंपनी का जो रेवेन्यू अगर दिसंबर तिमाही की बात करें तो उसमें रेवेन्यू में थोड़ा सा गिरावट हुआ था। क्वार्टर टू में इसका रेवेन्यू था अठासी लाख का, जो क्वार्टर थ्री में कम होकर आ गया इक्यावन लाख का। हालांकि इसके बावजूद भी इस कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है। क्वार्टर टू में जहां इसका प्रॉफिट प्रॉफिट दो लाख का था, वो क्वार्टर थ्री में बढ़कर पच्चीस लाख का हो गया। दो लाख से सीधे पच्चीस लाख का सिर्फ तीन माह में, यह काफ़ी बड़ी बात है एक पेनी स्टॉक के लिए। अब यहाँ समझेंगे कंपनी के पास कर्जा बिल्कुल नहीं है। देखिए एकदम जीरो कर्जा है, मतलब बिल्कुल डेब्ट फ्री है। और अच्छी बात यह है कि इसके पास फ्री कैश फ्लो है, लगभग चौदह करोड़ इकसठ लाख का कंपनी के पास रिजर्व है। यानी कि कोई अगर बुरा सिचुएशन आता है, कोई पेंडेमिक आती है, तो ऐसी स्थिति में यह कंपनी अपने आप को संभाल लेगी। अब समझिए दिक्कत यह है कि कंपनी के पास जो प्रमोटर्स होते हैं उनकी हिस्सेदारी बहुत कम है, लगभग साढ़े नौ परसेंट के आसपास इनकी हिस्सेदारी है। और उसमें भी देखेंगे तो प्रमोटर्स के पास जितनी हिस्सेदारी है उसका आठ परसेंट इन लोगों ने शायद सेल कर दिया है, क्योंकि प्लेजिंग तो प्लेजिंग नहीं है, अगर प्लेजिंग रहता तो स्क्रीनर जो वेबसाइट है उसमें प्लेजिंग दिखाता, हालांकि इसमें प्लेजिंग नहीं दिखा रहा है, तो हो सकता है इन लोगों ने आठ परसेंट शेयर अपना सेल ही कर दिया हो। वो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा तो उसमें स्पष्ट हो जाएगा। डीआईआई वाले यानी कि जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर होते हैं उनकी हिस्सेदारी सिर्फ नाम मात्र की जीरो पॉइंट जीरो फोर परसेंट, इसको आप निगलेक्ट करके चल सकते हैं। पब्लिक के पास मैक्सिमम शेयर से तिरानवे पॉइंट छः जीरो प्रतिशत, मैक्सिमम पेनी स्टॉक में यही होता है, पब्लिक की हिस्सेदारी ही उसमें अधिक होती है। अब समझिए इस स्टॉक में आगे हमें करना क्या है तो समझेंगे। देखिए हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट इस कंपनी के शेयर्स को बाई करने के लिए सजेस्ट कर रहे हैं, लेकिन क्या अभी आपको इस कंपनी के शेयर्स को बाई करने चाहिए? मेरा जो सुझाव रहेगा कि आप क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने तक रुक जाइए। क्वार्टर फोर का रिजल्ट अगर अच्छा आता है तो आप उस समय आप इसमें एंट्री ले लीजिएगा, अभी मत लीजिए। और फंडामेंटली तो स्ट्रॉन्ग कंपनी है, इसमें कोई शक नहीं है, फंडामेंटल कंपनी का ठीक है, और बाकी जो बिजनेस मॉडल है वो भी अट्रैक्टिव है, इसमें कोई शक नहीं है। तो अगर क्वार्टर फोर का रिजल्ट इस कंपनी का अच्छा आता है तो इसका टारगेट रहेगा पाँच रुपये का। अभी देखिए तीन रुपये तक का तो हाई लगाया था, और अगर क्वार्टर फोर का रिजल्ट अच्छा आ जाता है तो पक्का इस कंपनी का शेयर प्राइस पाँच रुपये के आसपास तक जा सकता है। इसलिए अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने के बाद कर लीजिएगा। और जिस व्यक्ति के पास पहले से इस कंपनी के शेयर हैं तो उन्हें डरने घबराने की कोई बात नहीं है, आप कुछ समय दीजिए, आने वाले समय में आपको तगड़ा मुनाफा होगा ही होगा। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से रिलेटेड सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। फिर भी अगर मन में कोई कन्फ्यूजन है या कोई सवाल है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।